साथियों नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। कविता बोलती शीर्षक से आज मैं आमंत्रित हूँ। जन सरोकार मंच का बहुत बहुत आभारी भी हूँ और मैं कुछ कविताएँ और गजलें लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। आपकी दुआएँ, आपका हौसला चाहिए है। तो शुरू करते हैं। गजल का मतला है, खाट के बान, खाट के बान कौन कसे बाबा, खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। मैं कच्चे मकान सा उदास रहा, मैं कच्चे मकान सा उदास रहा, मुझको देखकर सब हंसे बाबा। खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। हम तो धूल पर पड़े रुमाल हैं, हम तो धूल पर पड़े रुमाल हैं, हम किसके दिल में सजे बाबा। खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। जंगल से जंगल में गुजर जंगल से गुजरते शेर को देखकर, जंगल से गुजरते शेर को देखकर, इधर बचे बाबा उधर बचे बाबा, खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। वो जो सूखे में आ जाते थे, वो जो सूखे में आ जाते थे, वो धान अब की बार हरे बाबा। खाट के बान कौन कसे बाबा, इस बार ठंड में चल बसे बाबा। खुरदरी खुरदरी हथेली में रहे हर बार, खुरदरी हथेली में हर बार, धूप की मेहंदी रचे बाबा। खाट के बान कौन कसे बाबा, अब इस बार ठंड में चल बसे बाबा। दूसरी गजल प्रस्तुत कर रहा हूं, कृपया साथियों हौसला अफजाई दें। मतला है, कनक बोना शुरू कर दूंगा धान कटने के बाद, कनक बोना शुरू कर दूंगा धान कटने के बाद, बिटिया का गोना कर दूंगा धान कटने के बाद। कनक बोना शुरू कर दूंगा धान कटने के बाद, बिटिया का गोना कर दूँगा धान कटने के बाद। जब पुआल जब पुआल घर आएगी, सर्दी से बच जाएगी, गाय का साथरा कर दूँगा धान कटने के बाद। गाय का साथरा कर दूँगा धान कटने के बाद। कनक बोना शुरू कर दूँगा धान कटने के बाद। बिटिया का गोना कर दूँगा धान कटने के बाद। जब भी मिला पगडंडी पर मुँह फुलाए रहती थी, जब भी मिला पगडंडी पर मुँह फुलाए रहती थी, उसको दीवाना कर दूँगा धान कटने के बाद, उसको दीवाना कर दूँगा धान कटने के बाद, कनक बोना शुरू कर दूँगा धान कटने के बाद, सपना सुहाना कर दूँगा धान कटने के बाद, सपना सुहाना कर दूँगा धान कटने के बाद, घर आना जाना कर दूँगा धान कटने के बाद, घर आना जाना कर दूँगा धान कटने के बाद। बादल बेमौसम बरसने का रिश्वत मांगेगा, बादल बेमौसम बरसने का रिश्वत मांगेगा, अब की बार समझौता कर लूँगा धान कटने के बाद, अब की बार समझौता कर लूँगा धान कटने के बाद, कनक बोना शुरू कर दूँगा धान कटने के बाद, बिटिया का गोना कर दूँगा धान कटने के बाद। इसी क्रम में दो और गजलें हैं, उसके बाद कविताएँ, कविताओं पर आऊँगा मैं। मतला है, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले, चौक पर जाना था बड़े अरमान से मिले, चौक पर जाना था बड़े अरमान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले। सोचा था गमों को भुला कर ही मिलेंगे, सोचा था गमों को भुला कर ही मिलेंगे, मगर एक दूसरे से परेशान से मिले, मगर एक दूसरे से परेशान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले। जिनको हम आखिर बरसों से जानते थे, जिनको हम आखिर बरसों से जानते थे, जिनको हम आखिर बरसों से जानते थे, मगर जब भी मिले उनसे अनजान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले, चौक पर जाना था बड़े अरमान से मिले। हमारे मन के पेड़ सारे ही ढह गए, हमारे मन के पेड़ सारे ही ढह गए, उनसे मिलकर लगा तूफान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले, चौक पर जाना था बड़े अरमान से मिले। आँख में आँख डालकर बात करते रहे, मगर जुदाई में हाथ हैरान से मिले, रिक्शा चलाते हुए मियाँ रहमान से मिले, चौक पर जाना था बड़े अरमान से मिले। आखिरी गजल, कुछ तो रास्ता निकलेगा, मतला है, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। फिर भी बादल निकलेंगे, फिर भी सूरज निकलेगा, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। मैं पानी पर चलूँगा, तू धरती पर संभलेगा, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। मकान तो वही रहेगा, किराएदार बदलेगा, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। वो भटका हुआ राहगीर रास्ता रास्ता बदलेगा, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। जब जहर जहर खाएगा, तब जहर जहर उगलेगा, कुछ तो रास्ता निकलेगा जब तू घर से निकलेगा। कुछ कविताएँ प्रस्तुत कर रहा हूँ, आशा है आपको अच्छी लगेंगी, आप हौसला देते रहेंगे, दुआएँ देते रहेंगे। चिड़ियों की चूं चां आँगन वाले नीम के पेड़ पर, चिड़ियों की चूं चां आँगन वाले नीम के पेड़ पर, मैं सोते हुए जगा रात के दो बजकर बीस मिनट पर। आजकल दूधिया रंग की लाइटें भी तेज जलती हैं, हो सकता है उनको भ्रम हुआ हो, दिन निकल गया हो। चिड़िया की चूं चां आँगन वाले नीम के पेड़ पर। दूसरी कविता है ये बिछुए। ये बिछुए, ये पाजेब, ये सिंदूर, ये चूड़ी, ये बिंदी, ये किस चीज की निशानी है? सुहाग की, प्रेम की कोई निशानी है? तुम्हारे आते ही, तुम्हारे आते ही घर सांस लेने लगा, कोठी कुठले नाचने लगे, कबूतर चुग्गा मांगने लगे, मन के खरगोश फुदकने लगे, खिड़की से पुरवा हवा आने लगी, ताजा गुलाब की पंखुड़ी लहराने लगी, एलोवेरा खड़ा खड़ा पसीजने लगा, रसोई में बर्तन आपस में बतियाने लगे, तवे पर गोल गोल लोटियाँ साँसें भरने लगी तुम्हारे आते ही। ये कविता थोड़ा चर्चा में रही थी, इसको मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ। गुलाबी साड़ी। तुम गुलाबी साड़ी में कितनी खूबसूरत लगती हो, तुम्हारे बदन से ताजा गुलाब की खुशबू आती है, तुम्हारी आँखों में एक नदी है जिसमें मेरी भावना नाव चलाती है, तुम्हारी नाक की नथली भटकती मेरी आत्मा को तुम्हारे पास बुलाती है, तुम्हारे होठों से शहद सा कुछ टपकता है, तुम्हारे बालों को संवारने का मन करता है, तुम्हारी हँसी सैकड़ों सिक्के की खनक पैदा करती है, तुम्हारी आवाज लता मंगेशकर से मिलती है, तुम वाकई में अजूबी हो, तुमसे क्यों ना प्यार करूँ जिसमें इतनी खूबी है, तुमसे क्यों ना प्यार करूँ जिसमें इतनी खूबी हो। मैंने चाँद से पूछा, शीर्षक है, मैंने चाँद से पूछा, आपका चांदनी पर कितना नियंत्रण है? मैंने चाँद से पूछा, आपका चांदनी पर कितना नियंत्रण है? रचने के बाद कितना भी नहीं, वरना मैं अपने दायरे के आसपास ही रहने देता। पेड़ के फलने के बाद फल पर कहाँ हक होता है? पेड़ के फलने के बाद फल पर कहाँ हक रह जाता है? दरिया को हक होता तो पानी को मोड़ ना देता अपनी क्यारी की तरफ़। रचने के बाद एक कवि का भी नियंत्रण नहीं रह जाता कविता पर। आजकल के बच्चे, शीर्षक है आजकल के बच्चे, गूगल के मौसेरे भाई हैं, टच वाले फ़ोन को तो ऐसे चलाते हैं जैसे कोई खिलौना हो। गेम इस कदर खेलते हैं कि फ़ोन हैंग हो जाए, ऐसे ऐसे ऐप्स जानते हैं हमारी तो दांत तले उंगली दब जाए। अपने अपने क्रिश को ही देख लो, पढ़ाई का भी कोई ऐप्स होगा कहने पर नहीं सुनता, बल्कि चिल्लाने लगता है। अपने दिमाग का थोड़ा सा भाग पढ़ाई में लगा ले तो एक नंबर का पास। स्कूल में आते ही रेंजर साइकिल, कभी सड़क कभी उस सड़क। सुख भाई किधर जा रहे हो? कितनी बार कहा सुबह सुबह जाते हुए टोका मत करो, फिर भी बताओ तो सही। जैन साहब के जैन साहब ने बहुत बड़ी मार्केट बनाई है, उधर जा रहा हूँ। सुख भाई कभी हमें भी मौका देना मेहमान नवाजी का। कविता का शीर्षक है अंगीठी जला ले। अंगीठी जला ले, मैं कोयला फोड़ रहा हूँ। हाँ ये सच है, पहले जैसा सस्ता नहीं रहा कोयला, मगर फिर भी तू अंगीठी जला ले। दिसंबर की हाड़ तो ठंड है, ताऊ की चिलम भर दे, चा डेगची में धर दे और सुन गाय को सानी पानी कर दे। रोज की तरह तड़के तड़क सब्ज़ी लेने जाना जाना है मुझे। बच्चों को उठा दियो, आज मत रहना ना उन्हें। अरे ठंडी बहुत है, दोपहर में कबाड़ी बाज़ार से सस्ती किताबें खरीद लूँगा और कॉफी, नहीं तो नहीं तो माँ साहब आके तरेरते हैं बच्चों पर। कल सोचा था कंबल लेकर आऊँगा, मेरी जेब से थोड़ा महँगा था, जो भी हो अगले हफ़्ते खरीद लूँगा। अरे मौसम महाराज बस भी कर, चौदह दिन हो गए धूप निकले।
चौदह दिन हो गए धूप निकली। कार्निस। कार्निस पर देखा, आले दुआले पर देखा, छज्जे पर, छत पर देखा, आँगन में, भीतर वाले कमरे में देखा, रसोई में देखा, बाज़ार में जाते हुए सड़क पर देखा, खजूर के पेड़ पर देखा, नदी किनारे तालाब की मुंडेर पर देखा, गाँव के मेले में देखा, सिलबट्टे पर देखा, हर जगह देखा, कहीं नहीं मिला। दरअसल दिल मेरा मेरे पास था, पता नहीं खोने का एहसास था। माइकल की साइकिल। माइकल की साइकिल का पहिया रोड पर किसी जनेऊधारी से ठुक गया। चैन टूटी सो अलग। मिस्त्री के पास बैठा बड़बड़ा रहा था। इंग्लैंड में होते तो ये नौबत ना आती। मैंने पूछा, तुम कहाँ के हो? झारखंड के। हमारे खानदान के लोग पहले आदिवासी थे। फिर वो ज़ोर से खांसा और गुम हो गया। कविता का शीर्षक है ग्रे कलर का नेट वाला सूट। सुनो, मेरा ग्रे कलर का नेट वाला सूट सिलकर तैयार हो गया। बस थोड़ा सा कढ़ाई वढ़ाई का काम अधूरा है, पहन कर देखा है, फिटिंग एकदम मस्त आई है। तुम्हें ये कलर पसंद है ना बाबू? इसी वजह से पूरे ध्यान से सिला है। मेरी छोटी वाली भाभी ने कहा मेरी छोटी वाली भाभी ने क्या देखा, एकदम मांग लिया। मैंने मना कर दिया, अब मुँह फुलाए बैठी है। अब मैं क्या करूँ? तुम्हें ग्रे कलर का नेट वाला सूट पसंद बहुत है ना? कल प्रेस करके पहन लूँगी। शीर्षक है निराशा। निराशा बाहर आँगन में खड़ी घर का ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटा रही थी और चिल्ला रही थी, मुझे अंदर आने दो। मैंने आओ देखा ना ताओ, शैतूत का डंडा लेकर उसके पीछे भागता रहा और जब तक शमशान नहीं आ जाता तब तक पीछा करता रहा। हैरान थी तुम, हैरान थी और परेशान थी। हमारे घर के आँगन में खिला गुलाब का पौधा तेज आंधियों के बावजूद टस से मस ना हुआ और मैं गाँव से आठ दस किलोमीटर दूर मलीपुर कस्बे में सिलाई की दुकान पर था और तुम मुझे ये सब फ़ोन पर बता रहे। कान का बूंदा। हर आठवें दिन तुम्हारे कान का बूंदा किधर खो जाता है, पूरे घर को छान मारती हो, मिलता है साड़ी के किनारे पर या मेरे तकिए के गिलाफ में। एक दिन सुनार को बुलाकर उसके पेंच ठीक करवाओ और इसे मजबूती से पहना करो। ये तो हर चीज़ करीन से सेट करती हो, कपड़े अलगनी से उतार कर अलमारी में तय की तय रखती हो, चाय बनाने चाय बनाते हो, चाय बनाते हुए दालचीनी नहीं भूलती, लेकिन कान का बूंदा कहीं रखकर भूल जाती हो।
कान का बूंदा कहीं रख कर भूल जाती हो। मैं आपसे इजाज़त लेने से पहले प्रतिक्रिया चाहूँगा, कविताएँ, गजलें कैसी लगी, और एक बार फिर आभार जन सरोकार मंच का हम जैसे कवियों को आगे लाने के लिए, जो दूर भूले भटके हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।